तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि किसी भी दी गई संख्या का हमें Approximation कैसे करना होता है, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं सन्निकटन करना या फिर किसी संख्या को सन्निकटित करना। उसको इंग्लिश में एस्टिमेट भी बोला जाता है, हिंदी में उसे आकलन बोला जाता है। यानी कि हम किसी भी संख्या को उसके लगभग की या फिर उसके आसपास की संख्या में लिख रहे हैं। और जब भी हम ये लगभग और आसपास की बात करते हैं तो हम हमारी संख्या के अंत में जीरो कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि हम उनको 10 में बना देंगे, 100 में बना देंगे, इस तरीके से बनाएंगे। कैसे बनाएंगे वो हम इस वीडियो में देखेंगे, इकाई की संख्याओं के लिए, दहाई की संख्याओं के लिए, सैकड़े की संख्या के लिए और हजार की संख्या के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इकाई की संख्याओं के लिए। तो जो इकाई की संख्याएं हैं वो कितनी होती हैं हमारी, 0 से लेकर 9 तक होती हैं, यानी कि 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ये जो संख्याएं हैं इनको अगर हमें सन्निकटित करना है, अगर हमें इनको अप्रोक्सीमेट करना है, एस्टिमेट करना है to the nearest unit number, तो हम कैसे कर सकते हैं। ये देखो, हम इसको स्केल पे लिखते हैं। स्केल अगर आपको अभी नहीं आता है तो कोई बात नहीं, बस यहाँ पे ये देख लो कि ये हमने जो सारी संख्याएं लिखी हैं बराबर दूरी पे लिखी हैं। एक तरफ 0 है, दूसरी तरफ 10 है, बीच में कहीं हमारा 5 है, इसके इस तरफ 1 2 3 और 4 है, इस तरफ 6 7 8 और 9 है, ठीक है। ये हमारे कितने कितने, 1 2 3 और 4 और इधर 6 7 8 और 9। तो यहाँ पे ये होता है कि जो भी हमें दिया गया नंबर है, चाहे वो कोई सा भी नंबर हो, उसको या तो हम 0 के पास में देखेंगे या फिर हम उसको 10 के पास में देखेंगे। जिसके वो ज़्यादा पास में होगा हम वही मान लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें लगभग करना है तो हम उस नंबर को वही मान लेंगे। जैसे कि अगर मुझे यहाँ पे 4 दिया गया होता, 5 देखो बीच में है बिल्कुल, ठीक है, तो 5 का किस्सा खत्म। अगर मुझे यहाँ पे 4 दिया गया होता तो 4 किसके ज़्यादा पास में, 0 के ज़्यादा पास में है या फिर 10 के ज़्यादा पास में है। तो सीधा सीधा दिख रहा है कि इतने जो भी नंबर हैं, यानी कि 0 1 2 3 और 4, ये जो सारे नंबर हैं ये 0 के ज़्यादा पास में हैं, इसलिए इनका जब भी हम सन्निकटन करेंगे तो इनको हम 0 मान लेंगे, ठीक है। ऐसे ही जो इधर के नंबर हैं, यानी कि 6 7 8 9 और 10, ये जो नंबर हैं ये सबके सब 10 के ज़्यादा पास में हैं, ठीक है। तो हमारे 6 7 8 9, 6 7 8 और 9, ये सारे के सारे 10 के ज़्यादा पास में है, यानी कि इनका जब भी सन्निकटन होगा तो हम उसको 10 मान लेंगे। अब यहाँ पे बस एक नंबर बचता है, वो है 5, वो 0 से भी उतना ही दूर है जितना दूर वो 10 से है। तो उसको हम क्या करते हैं जनरली, यानी कि उसको नॉर्मली हम 10 ही मान के चलते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास में 5 6 7 8 या 9 दिया गया है तो उसको हम 10 मान लेंगे, और अगर आपके पास इकाई में 0 1 2 3 4 दिया गया है तो उसको हम 0 मान लेंगे। तो अब यहाँ पे एक सवाल देखते हैं जिससे कि आपको ये चीज़ थोड़ी सी क्लियर हो जाए।
तो अगर हमारे पास इस तरह का सवाल आए कि इकाई की संख्या दो और इकाई की संख्या छः का सन्निकटन मान बताओ तथा उनका जो सन्निकटन मान है उनका योग योग और अंतर बताओ, ठीक है। योग और अंतर, ये तीन चीजें हमको यहाँ पे बतानी है। पहले इनका दोनों का सन्निकटन मान बताना है, फिर उनका योग करके बताना है। योग यानी कि उनका हमें क्या करना है, एडिशन करना है, दोनों को जोड़ देना है। और अंतर यानी कि उनका दोनों का क्या देखना है, हमको डिफरेंस देखना है। और डिफरेंस हम कैसे देखते हैं, बड़े नंबर में से छोटे नंबर को क्या कर देते हैं, सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो वहाँ पे हमको सब्ट्रैक्शन करना है, ठीक है। तो अब इसको देखते हैं कि क्या क्या आएगा। हमने ये देख लिया कि इकाई की संख्या जो दो है वो जीरो से कितनी दूर है, दो दूर है। ये दस से कितनी दूर है, आठ दूर है। ये निकटतम किसके है, जीरो के है, ठीक है। तो दो का जो सन्निकटित मान है वो कितना है, जीरो है। छः का जो सन्निकटन मान है, क्योंकि ये पाँच से बड़ी है तो इसका दस होगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये पहला हमारा पार्ट यहाँ पे सॉल्व हो गया, सन्निकटन मान बताओ, हमने बता दिया दो का है जीरो, छः का है दस। अब इसने क्या बोला है कि उनका योग बताओ, ठीक है। जो इनका सन्निकटन मान आया है इनका हमको योग बताना है, यानी कि हमको क्या करना है, जीरो प्लस दस करना है। जीरो प्लस दस करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। तो ये इनका हो गया योग। फिर अगर हमें क्या करना हो, इनका अंतर निकालना हो, अंतर यानी कि जीरो माइनस टेन, ठीक है। तो अब जीरो माइनस टेन करो चाहे टेन माइनस जीरो करो, बात तो एक ही है। तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा, ठीक है। तो ये इनका हो गया अंतर और यहाँ इनका हो गया योग, यहाँ इनके हो गए अप्रोक्सीमेटेड नंबर, ठीक है। तो इस तरीके से हम किसी भी दी गई इकाई की संख्या को अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, उसका निकटतम मान बता सकते हैं, उसका सन्निकटन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही इजी सी चीज़ है, इकाई की किसी भी संख्या को सन्निकटित करना और कैसे उनका हम लोग मान निकाल सकते हैं, ठीक है। तो एक बार जब हमको ये समझ में आ गया है कि इकाई को कैसे करना है, तो अब हम आते हैं दहाई तक कैसे सन्निकटित करेंगे, सैकड़े तक कैसे सन्निकटित करेंगे, या फिर हजार तक कैसे सन्निकटित करेंगे। तो ये जो हमने तरीका सीखा है कि जीरो से लेकर चार तक को हमने जीरो मान लिया और पाँच से लेकर नौ तक को हमने दस मान लिया, इसको हम लोग Rounding Off भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, Rounding Off करना, यानी कि हमने उसको राउंड ऑफ कर दिया है टू the nearest zero, ठीक है। इस तरीके से इसको हम लोग कहते हैं, सन्निकटन इसी को बोलते हैं।